सो हेलो बच्चे वार्ट साप आज हम लोग करने वाले हैं क्लास 12 का पाइप सेंट सिस्टर्ण दे मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि आप थोड़े बहुत टेंथ में पर चुके हो एक्सरसाइज 1.6 इसके कुछ बेसिक कॉंसेप्ट में जल्दी से देता हूं बहुत ज एक बेसिक कोंसेप्ट क्या है कोई भी पाइप है और लिया तो अगर यह किसी टैंक को 5 आर्स में फील करता है इसको क्या लिखते हो इसको आप आवर पे काम नहीं करोगे जो भी कोईसन करोगे सारे के सारे one hour का work done पे काम करोगे work done, work done, याद रखना work done, क्या है work done आप किसी pipe के बारे में बोलोगे कि in five hours pipe A fill one tank one tank so in one hour one hour यहाँ पे work done भी लिखते हैं या part of tank भी लिखते हैं part of tank कितना हो जाएगा one by five यह है मेरे लिए काम की चीज़ यह five hours नहीं है, यह part of tank कि एक घंटे में उस pipe A का work done कितना है one by five this is one fifth part of tank कितना वो fill करता है ऐसे ही मालोग अगर खाली करने की बात है मालोग कोई pipe है जो कि मैं आपको बता दूँ कि six hours में वो drain करता है खाली करता है, empty करता है उस case में भी क्या करोगे लिखोगे in six hours in six hours pipe A drain या empty ठीक है empty is whatever one tank so in one hour part of tank pipe A empties is one by six बस इतना से काम है और इसमें कुछ नहीं है जब भी आपको time दिया हो और tank की बात करे तो आप अगर मालो minute की बात कर रहे है तो one minute का work done निकालो one minute का part of tank निकालो कि कितना fill कर रहे हो अगर वो खाली कर रहे है तो one minute का आप ये निकालो कि वो कितना train कर रहे है कितना खाली कर रहे है ठीक है अब अगर मालो की दो pipe है एक है pipe A pipe A एक tank को fill करता है वो fill करता है मालो की five hours में और pipe B है एक tank को fill करता है मालो six hours में तो बोलेंगे कि दोनों मिलके कितने गंडे में टैंक को फिल करेंगे आप क्या करो सबसे पहले वन आर का वाउग्डन निकालो वन आर का पाट ओफ टैंक पाट ओफ टैंक बाई पाइप ए यह कॉंसेप्ट पे ध्यान दो बस सारा क्वेशन हो जागा इसी से कितना हो जाएगा वन बाई पाइप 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 अब आएगा कि जब दोनों मिल के फिल करते हैं टैंक को तब क्या होगा देखो अब बोलेंगे कि पाइप A है इतने देर में भर रहा है पाइप B है इतने देर में फिल कर रहा है दोनों मिल के कितनी देर में फिल करेंगे तो आप दोनों का एक गंटे का वर्क दन निकाल लिया है अब आप टोटल वर्क दन निकालो इन वन आर टोटल वर्क दन लिखो य बोथ टैप्स या बोथ पाइप्स फिल फिल इन वन आर तो वन टैंक कितना हो जागा यह भी रेसिप्रोकल हो जाएगा 11 थर्टी अपन देगा 30 अपन एलेवन आर तो एक टैंक का दोनों मिलके कितने घंडे में लाएंगे 30 वा एलेवन तो कहने का मतलब यह सीखना है कि अगर अगर आवर दिया हुआ है तो वन आर गा वर्कडन निकाल लो और अगर टोटल वर्कडन दिया हुआ है तो वन वर्क मतलब वन टैंक का निकालना हो तो फिर से यह रेसिप्रोकल हो जागा और आवर देदेगा अब यहाँ पर तीसरा केस आपको बताऊंगा कि मालो यहीं प तो यहां भी उसका निकालोगे पार्ट ऑफ टैंक निकालोगे पार्ट ऑफ टैंक बाई पाइप सी ड्रेंड हैना यहां फिल कर रहे हैं यहां ड्रेंड कर रहे हैं कितना है यह वन वाई थ्री अब जब टोटल वोग्ड निकालोगे तो यहां क्या करोगे आप यहां क्या करो अब इसको चाहो तो अपना कैल्कुलेट कर लो जो भी आंसर है उतना पार्ट ऑफ टैंक टोटल हो गया तीनों मिला के हैं अगर मैं इसको निकाल लूँ माल लिया इसको सब्सक्राइब कर लो कि हमारा आगया थर्टी वाइलेवन थर्टी माल लेते हैं तो अब मैं बोलूंग है कि जब भी फीजिटी बात होगी या की बात होगी ओन लटार थब सब्सक्राइब निकाल वटेप्र और करोगे निकाल को चाहि करो गे यह मीरला वाला पॉस्टिवदम्य होगा और देनिया और भॉन सigi क्शेप्टर फट एग्सराइज स्टारड करने वाला विदाउट वेस्टिंग एनी सिंगल सेकेंड ऑगे सो दिस इस मिश्रा सर्गुरु गावला जस्ट मैट्स क्लास नो टाइप पास एक्सरसाइज 1.6 में फर्स्ट क्वेस्टिन स्टार्ट करो दना दन ध्यांदर जाओ तू पाइप से एन वी कन फिल अटांग इन 24 मिनेट्स तब डेरेक्ली वर्क दण निकालो बच्चय जैसे नहीं करना है बार बार युनिट्री में तो लिखोगे संट पाइप क्यों वैल पाइप ए इन वन मिनेट्स कितना हो गया वन बाइट्व। एन वाइप ट्विन्टिफोर ऐसे ही पाइप आफ टांग क्यों वाइप बाइ तो बताओ दोनों मिलके टाइंग को कितनी दिर में कम्प्लेटली फिल करेंगे तो आप दोनों का वन मिनेट का वॉर्क डन निकालो न टोटल है ना तो क्या लिखोगे टोटल पार्ट आफ टैंग है ना फिल्ड बाई फिल्ड बाई एंड बी यह स्टेप्स है इन वन आर वन मिनेट कितना हो जाएगा वन वाइट ट्वेंटिफॉर प्लस वन भाई थाटीसीज यह कि आपका सेवेंटीटी टू सेवेंटीटी टू तो थ्री प्लस टू इस फाइब ऑपन सेवेंटी टू यह पाट आफ टैंग कोरेक्ट है अब बोल रहा है कि आपको टाइम निकालने आपने one minute का total work done निकाल तो time निकालने आप यानि कि आप फिर से one tank का निकालोगे तो उल्टा हो जागा कैसे reciprocate करके मैं एक बार यहां लिख देता हूं उतना लिखने की जरूत नहीं है जैसे लिखोगे five by seventy two part of tank part of tank is filled by a and b in one minute one minute का ही है तो वन वन टैंक का क्या हो जागा वन अपन फाइब अपन 72 और यहां पर डिरेक्टली लिख दो therefore time taken by a and b both to fill one tank is one upon one upon five upon 72 and that is 72 by five hours अब यह हो गया 14 hours plus two by five hours है ना अब इसको into 60 कर लो तो यह हो गया 24 minutes तो यह हो गया 14 hours plus 24 minutes that's it यह पहला question हो गया question number two क्या है अब pipe can fill a tank in 20 minutes मैं ऐसे ही रफली बता देता हूं एक पाइप 20 minutes में fill कर रहे है तो one minute का उसका work done कितना हो गया part of tank कितना हो गया one by 20 कि उसके बाद दूसरा है pipe जो empty कर सकता है उसका work done कितना है one by 60 है ठीक है अब बोथ pipe are open together बताओ टाइम टोटल फिल करने में तो इसको भी ऐसे ही लिखो और डारेक्ट्ली स्टार्ट कर दिस पाइप लिख रहा हूं इन वन मिनट वन मिनट इस वन बाइट कैसे आया वह मैं आपको बता चुका हूं आप चाहो तो पेपर में स्टेप लिख सकती हो नहीं भी चाहो तो डिल्किल सकते हो ट्वैल खी बाद है दूसरा है अप आफ टैंक फिल्ट 5B in 1 minute कितना 1 by 60 तब टोटल पार्ट आफ टैंक कितना हो जाएगा टोटल पार्ट आफ टैंक कितना हो जाएगा फिल्ड बाई A and B फिल्ड बाई A and B in 1 hour कितना 1 by 20 अब तुम बोलो के सर यहाँ पे दो ड्रेंड कर रहे है बिल्कुल कर रहे है आप चाहो तो यहाँ जैसे हमने लिखा है न पार्ट आफ टैंक फिल्ड बाई तो यहाँ लिख दो ड्रेंड बाई है हाना वो मैं भी भूल गया था आप भी मत भूल जाना जहां भी फिल्ड होगा फिल्ड लिखना ड्रेंड होगा ड्रेंड लिखना ताकि आपको याद रहे है यह 1 by 20 प्लस 1 by 60 नहीं होगा 1 by 20 माइनस 1 by 60 होगा अब अब अगर आपको एक टैंक कर निकाल लेंग फिर से इसका उल्टा कर दो लिख दो देर्फोर देर्फोर ताइम टेकेन बाई बोथ ए और बी तो फिल वन टैंक इतना यह भर रहा है इतना फिल कर रहा है इतना खाली कर रहा है तब भी तो एक गंटे में कुछ ने कुछ तो भरता जाएगा ऐसे कितने गंटे में टैंक भरेगा है ना क्योंकि फिल करने वाला क्वांटिटी ज्यादा है अगर वो ड्रें करने वाला लेगा तो टैंक तो कभी फूल ही नहीं होगा है ना मालो एक लीटर हमने अब टैंक में पानी डाला और दो लीटर हमने ड्रेंडेंच कर दिया तो वहाई तो फिल हो गाई नहीं कभी तो इसलिए हमेशा फिल करने वाला क्वानिटी ज्यादा होते हैं अब इसको आप ने कर दिया वन भाई थर्टी पार्ट आप टैंक ताब वन टैंक क्या होगा फिर इसका रिसी प्रोगेट कर दो वन अपन वन अपन थर्टी एंड इस थर्टी आर्स डाट सिट अच्छा इस क्वेशन में आवर नहीं है यह अब थर्ट में क्या है देखो एक पाइप ए है वो फॉर्टी मिनेट्स में फिल कर रहे है तो लिखो पार्ट आफ टैंक फिल्ड बाई पाइप ए पाइप ए कितना वन बाई वन बाई फॉर्टी इन वन मिनेट लिख देना ठीक है दूसरा है due to leakage in the bottom it took 60 minutes to fill the tank देखो चलागी किया या अब लिकेज कितना है यानि कि खाली करने वाला जो पाइप है या होल है क्या है यह लिकेज है तो मालों लिकेज को भी पाइप ही माल लेते हैं तो लिकेज वाला जो पोर्षन है वो पाइप को खाली कर रहे है अब वो कितनी दिर में खाली कर रहे है वो नहीं लिखा हुआ यहा यहां लिख दो लेट को तना है कि टेकन गभाई लीकेज को लीकेज टो द्रें वन दैट एज एक्स आवर है या मिनेट है मिनेट है तो यहां एक्स मिनट लेलो ताकि यहां से फॉलन मनट का पाट ऑफ टैंक में निकाल सकता हूं टिक है एक फेटर टेंक 1020 के ट्रेन भेल लेनप में का अधार प्षड वंद लेन हो गता हूं सकते हैं कोतल पर्ट ओफ थैंक पर्ट ओफ थैंक फिल्ड इस बार भाई ऐ एक एक बनेट बार्ट बट्बार यहां लीदे निए in 1 निट 1 20-1 गाल यह दिए उन ये घुडेन रुडेर रहे हैं यह द्रेंड आप एक एक फूर्टन चीज और बोला हुए कि भई दो बॉटम उनने टोक सिक्स्टी मिनिट्स तो फिल दाएं कुईस्ट्र में भी बोला हुआ है एकॉर्टिंग टॉइसं कि देखें इस सिक्स्टी मिनेत्स में पूरा के पूरा फिल करता है ठीक है यानी कि टोटल वाग्ड दन वन मिनिट जो दिया हुआ है टोटल पार्ट ऑफ एंग फिल्ड बाई बोथ ए एन बी एन बी इन वन मिनेट वो कितना दिया वन बाई 60 तो भाई ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन दोनों तो एक ही चीज है आप दोनों को इकुल कर दो तो क्या लिखोगे वन बाई 40 माइनस वन बाई ये उधर चलगया यह यह उधर अगया 1 x 40 माइनस 1 x 60 क्या बनोन गये है है आँ 42 तैंक को फिल करने में कितना टाइम लगेगा 1960 किसी को आप 2 घंट votes अक्ति यह नहीं आर्स दैट सिट तो देखो क्वेस्टन नमबर फॉर बिल्कुल सेम है पुष्टन नमबर थ्री के जैसे है आई होप कि आपको धी कर लोगे उसमें कुछ भी नया नहीं है ऐसे एक फिल करने का है तो वन आर्गा पाट अफ टैंक निकालो कितना फिल किया एक ड्रेंड करने का है तो वन आर्गा निकालो पाट अफ टैंक कितना ड्रेंड किया दोनों को टोटल करो एक प्लैस एक माइनस जो आंसर आएगा हो गया टाइम टेकन निकालना है रेसिप्रोकेट कर दो हत्तम ठीक है अब क्वेस्टन नमबर फाइब क्वेस्टन नमबर फाइब में क्या बोल होगे तो पिश्यन नमबर फाइव है कि तू पाइप एन बी रॉन टूगेदर एंफिल टैंक इन सिक्स मिनट्स हम डारेकली पाट अफ टैंक निकाल लेते हैं यहां दोनों का दे दिया तो पाट अफ टैंक पाट आफ टैंक फिल्ट भाइब पाइब शेंप्स एंब लेते इस अब बोल रहे है कि आप पाइप एटेक्स फाइब मिनेट्स लेस देन भी तो यहां टाइम टेकन सपोज करोगे वर्क देन कभी सपोज नहीं होता है टाइम टेकन ताप यहां करोगे लेट टाइम टेकन बाई पाइप ए आप प्रॉपरली लिखते ना बाई पाइप ए टू फिल वन टैंक टू फिल वन टैंक इस एक्स मिनेट में है तो मिनेट में ले लो आर में है तो आर में ले लो एक्स प्लस फाइब इसका क्या लोगे टाइम टेकन बाल भी यह हो जाएगा एक्स प्लस फाइब क्योंकि इससे पांच मिनट कम टाइम लेता है एक्स प्लस फाइब तोब अगर इसका भी मैं वर्क्डेन निकालूँ तो ऐसे ही निकालूँगा कैसे लिखो पार्ट आफटैंक हाना तु फिल पार्ट आफटैंक फिल्ड बाई फिल्ड बाई पाइप एड इस वन बाई एक्स प्लस फाइब अब टूटल टोटल этим की टी टोटल पाउट आफ टांग निन वणना वण मिनट आजा ये सब सब कुढ़ की लिए खॉप 2 यह सब टोटल कितना है, one minute का है यह total, in one minute सारा, तो one minute का total कितना हो गया, one by x plus one by x plus five, that's it, अब यह total है, एक minute का total work done है, total part of tank, और यह भी है, एक minute का total part of tank, दोनों को जब add, equal करोगे, x निकल जाएगा, तो मैं दोनों को अब equal कर रहा हूँ, तो देखो, one by x plus one by x plus five, equals to one by six, नीचे क्या हो गया, x into x plus five, उपर में क्या हो गया, x plus five plus x, equals to one by six, this is two x plus five, upon x square plus five x, equals to one by six, क्या बन जाएगा, x square plus five x, plus twelve x, sorry, equal to, equal to twelve x, plus thirty, क्या बन गया, x square minus seven x, minus thirty, equals to zero, अब ये कितने से होगा, ten three जा, तो इसको break करो, x square minus ten x, plus three x, minus thirty, equals to zero, x common लिया, x minus thirty, three common लिया, x minus ten, sorry, x minus ten, तो हमारा क्या आंसर आगया, x plus three, and x minus ten, तो हम three लेंगे नहीं, क्योंकि बोल दोगे कि negative नहीं हो सकता, time taken by x, क्या है, x हमारा time taken यहां लिखा बतना, वो है, तो हम नहीं ले सकते, तो हमारा answer क्या आएगा, x equals to ten minute, that's it, but आपको पूछा है, time taken by pipe b to fill the tank, तो pipe b का क्या लिखा था वहां पर, कि अगर a x, x minute ले रहे, तो b x plus five minute ले रहे, तो यहां पर लिख दोगे, therefore, time taken by pipe b to fill, tank is x plus five, यानिकि 10 plus five, and this is 15 minutes, खर्ता हूं, यह हमारा answer है, अब question number six में है, pipe a can fill the tank three times faster than b, अब इस question को दो टाइब से लिख सकते हो, अगर time taken b का, माल लो x minute लिखता है कोई, x minute, तो pipe a का कितना हो जाएगा, वो से faster है three times, मतलब x by three minute में ही fill कर देगा, that's it, एक तरीका यह है, दूसरा तरीका है, कि अगर कोई बच्चा x को x minute लेता है, a का time x minute लेता है, तो b का time क्या हो जाएगा, three x minute, because इससे यह तीन गुना ज्यादा time लेता है, तो यह slower है, ठीक है, आवर है, वो देख लो, minute, तो यह हो गया, x minute, और यहीं पर pipe b का time कितना हो जाएगा, three x minute, अब इसका total निकाल लो, बीना देखे हुए, so in one minute, total part of tank, total part of tank, part of tank, है न, filled by, filled by, a and b, कितना हो जाएगा, पहले आप work done निकालोगे, मैं एक step खा गया, कैसे खा गया, मैं पहले निकालता, part of tank in one minute, by pipe a, तो one by x, part of tank filled by pipe b in one minute, तो one by three x, और तब मैं करता है कि one minute का total part of done, total work done, मैंने एक step खा लिया, आप लोग ऐसे मत खाना, तो यह हो गया, total one by x plus one by three x, done, अब question में बोल दाए आपको, according to question, a and b can fill the tank in 36 minutes, running together, तो यहाँ लिख दो, according to question, है ना, total part of tank, total part of tank filled by, filled by a and b in one minute, is है, one by 36, one by 36, तो यह दोनों को equal कर दो, that's it, खेल खत्म, उन दोनों का LCM करूँगा, तो क्या हो जागा, 3 x, 3 plus 1, 4, and equal to 1 by 36, यह हो गया, आपका, x कितना हो गया, 4 into 36 upon 3, यह हो गया 12, this is 48 minutes, that's it, अब देखो question number 7 क्या है, बहुत ही important question है, क्या सकते हो, थोड़ा दिमाग भी लगे गए इसमें, question number 7, है ना, यह tough question है, तो question number 7 में है, कि दो पाइप है a and b, and time दिया है 32 minutes and 48 minutes, तो हम पहले part of tank, part of tank, है ना, filled by pipe a in one minute, कितना हो जाएगा, one by 40, one by 32, one by 32, दूसरे का मैं लिख लेता हूं, नहीं तो मैं भूल जाता हूं, this is part of tank filled by pipe b in one minute, यह आगया, अब क्या है, total part of tank निकाल लो, total part of tank, in one minute, one minute filled by both a and b, ठीक है, कितना हो जाएगा, one by 32, plus one by 48, इसका LCM कितना होगा, 32 and 48 का LCM देख लो, I think 42 जा, 96 और यह भी 96 पे जा रहा है, यह हो गया, 96, यह 3 जा, और यह 2 जा, this is 5 upon 96, यह total part of tank हो गया, a and b दोनों fill कर रहे हैं, अब क्या बोल रहा है, चला कि कर रहे हैं, कि both pipes are open together for some time, some time, पहले question समझ दो, कुछ देर के लिए दोनों साथ चले, उसके बाद pipe b बंद हो गया, तो बोल रहे हैं, कि आपने pipe b को कब बंद किया, अगर पूरे system को, यानि कि पूरे tank को fill होने में, कितना time लगना है, 24 minutes, तो देखो, सबसे पहले तो यह suppose कर लो, कि भाई, let both pipe a and b, a and b, both pipe a and b, are opened for t minute, t minute में कितना work done होगा, यह देखो, so in t minute, in t minute, part of tank कितना fill किया, part of tank कितना fill किया, filled by, filled by a and b, कितना हो गया, 5 by 96 into t, भाई, एक minute का, कितना part of tank को काम कर रहा है, तो t minute में कितना होगा, this into t, यह t minute का work done होगा, मतलब t minute तक दोनों ने 7 काम किया, correct है, दुबारा summarize कर रहा हूँ, एक minute का work done निकाल लिया, a का, pipe b का निकाल लिया, दोनों का एक minute का total work done निकाल लिया, अब बोल लिया कि दोनों को open किया गया, दोनों साथ चलना है, start किया for some time, मतलब हमने ले लिया कि late t minute तक ही वो दोनों साथ काम किया, ठीक है, तो t minute में कितना काम किया, अगर one minute में इतना काम किया है, तो टी मिनेट में इतना हो गया उसका टोटल वाप ठीक है तो आप क्या कह रहा है कि आप बी को आपने स्टॉप कर दिया तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप पाइप ए अकेला काम कर रहे है और तब जाके टोटल टाइम जो फिल करने में लग रहा है वो ट्विंटी फॉर मिने तक बाकि उसके बाद बी को बंद कर दिया अब अकेला एक काम करेगा और तब जाके टोटल टाइम को फिल करने में ट्विंटी फॉर मिनेट्स लगता है तो भाई अब देखो कि आपके पास टोटल टाइम कितना हुआ है यह जो जंजट वाला काम हुआ है इसमें टोटल ट स्ट इतना मिनेट जो है कौन काम कर रहे हैं वर्कस और यहय तो भाई अका में यह फिल करता है इлан से तो यह फिल करता है इतना तो इतने मिनेट में कितना मல्टिप्लाई कर लें गे यहाह विध्य psych देखो यहां दोनों का मिला के था तो दोनों का वन मिनट का वर्क देन कितना है फाइब पॉर निटी सिक्स अब अगर वो टी मिनट काम किया तो टी से मल्टिप्लाइब कर लिया ठीक है ऐसे इसका भी देख लो 24 मिनेट्स में लिखोगे पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक फिल्ड बाई फिल्ड बाई पाइप ए वनली इन 24 माइनस टी मिनट मिनट कितना हो जागा इक मिनट का वोक्डर्ण यह है वन बाई 32 यह हो जागा 24 माइनस टी इन्टू one वाई 32 तो यह आ गया हमरा अब देखो मैं संस्थ कर रहा हूं मैं ए पाइप एकल वन बोले को तो आप बोलगा न येकले मतब तू मिनट के लिएimat बनों साथ चले तो दोनों Watch के यानि कि दोनों का जो one minute का work done है उसको टी से multiply कर लिया यह हो गया कि टी मिनेट में इतना work done हुआ दोनों का दोनों मिल के जब किया और जब remaining time बोला कि दोनों आप उसके बाद 24 टाइम लगेगा टोटल फिल करने में जब थोड़ी दिर के लिए चलेगा और उसके बाद यह जो है अकेला करेगा तो उस काम हुआ इन दोनों को add कर दो total work done कितना है one total के case में क्या बोलोगे total tank यानि कि one tank अब इसको आप add कर दो तो क्या हो जाएगा फाइब टी फाइब टी प्लस 96 प्लस फाइब टी अपन 96 and 24 मैंस टी अपन 32 दोनों को add करो कितना हो जाएगा फाइब टी प्लस यह त्री जा होता है तो वन और सेवेंटी टी टू हो जाएगा सॉरी मिनेट तो क्वेशन में क्या पूछ रहा था कि या फाइंड वेन पाइब बी मस्ट बी टॉन डॉफ तो हमने वही लिया था कि टी मिनेट तक दोनों काम किया उसके बाद बी को टॉन आफ किया मतलब टी का वैल्यू जो हमें निकाला इस इतने टाइम के बाद ही बी 1016 फिश्टीन आजव कर लो पहले दो वनवाई ट्वेंटी कर लो और वनवाई सिक्स्टीन कर लो अना डचर अमें पाइख अवक तैंक पाइब पाइब आप लिए लिग देना प्रॉपर्ली फिपल बाइफ और इसे ये पाइब भी है इन वर्यच्ट यह हमने पाइब ट दोनों का वर्क्डन निकाल लिया तो टोटल भी वर्क्डन निकाल लो टोटल पाट अफ टैंक टोटल पाट अफ टैंक इन वन मिनेट बाई A and B दोनों कितना हो जाए गा है 1 by 16 प्लेस 1 by 20 32 48 आ कितना हो जाए गा इसका 23 जा 60 24 जा 80 80 ले लो हो गया 5 प्लेस 4 इस नाइन बाइट यह पार्ट अफ टैंक अब बोल रहा है कि बी है देखो अब कोई सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टन कोई से यह भी यह भी स्टार मार्ट है आपके लिए टाफ की बात करोगे तो अब बोल रहा है कि pipe B alone is kept open for one-fourth of the time and both pipes are kept open for the remaining time मतला अब फिर वही गेम स्टार्ट किया कि दोनों को कुछ देर के लिए चलाया एक को बंद कर दिया बाकी एक continue किया यह पिछले question में था यहां क्या क्या बोल रहा है पहले B को ही चलाया one-fourth time तक बाकी time जो बचा उसमें A और B दोनों चला तो मतलब इस जोल में time कितना लग रहा है यह time अलग है यह time तब होता है जब दोनों टैंक एक साथ कि बाइए एंड बी टू फिल वन टैंक इन सेकेंड सिचुएशन ऐसे लिख लो इन सेकेंड सिचुएशन इस टी मिनट है या आवर है टी आवर ले ले लेते हैं टी आवर है तो आप क्या बोले है वी को हमने one-fourth time के लिए चलाया तो मतलब time taken time taken by B कितना हो गया टी बाइफ ओर और remaining time के लिए ए और बी दोनों चला मतलब time taken time taken by time taken by A and B कितना हुआ तो अब देखो टोटल टाइम टी आर्स है अब उसमें से टी बाइफ 4 आर्स कौन काम किया पाइप B तो बागी बोल रहा है कि बागी time के लिए और बी दोनों ने किया तो बागी time कितना बचा है आरे पास 3ty4 अगर एक टोटल टाइम टी लग रहा है सेकंड सीचुेशन में तो टी बाइफ 4 तो खाली अकेला भी चलां तो दोनों बाद में रिमेनिंग पार्ट में दोनों चला है तो 3ty4 तो निकाल लो वर्क तो मुझे पता है वंन मिनेट का वर्क देन तो मुझे पता है कि one minute में कितना part of tank fill करता है या बी या दोनों यह तो पता है तब इतने time के लिए चला है तो आप निकाल लो पर्ट अफ टैंक है न है फिल्ट बाई बी इन टी बाई फॉर मिनट आवर कितना वन आर का कितना है पार्ट बी का 1 by 16 यह कितना ओजागा टी बाई 4 इन्टी बाई 16 इस टी बाई 64 यहां यहां क्या लिखोगे पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक फिल्ड बाई A and B इन 3 T by 4 आवर कितना हो जाएगा, दोनों मिलके कितना काम करते है 1 minute का वाक्टन यह है इतने 1 hour का इतना है, तो इतने आर का कितना हो जाएगा, तो 9 by 80 into 3 T by 4, ठीक है यह कितना हो गया, 27 T by 320 अब क्या है, अब देखो टोटल टाइम T लगा था तो भाई, T by 4 आर्ट के लिए इसने इतना काम किया, और बागी रिमेनिंग पार्ट के लिए A and B ने इतना काम किया दोनों काम को आप एड़ कर दोगे तो टोटल वर्क डन कितना हो गया, यानि की 110, अब आप क्या करोगे अब क्या करोगे, एड़ करो T by 64 प्लस 27 T by 320 and that's it 1, अब इसका करोगे तो कितना होगा 5 जा होता है, तो ठीक है 5 T प्लस 27 T इकोस टो 1, यह हो गया 32 T 32 T कितना हो गया, 10R that's it यही आंसर होगा मेरा जितना भी वीडियो देख लेना सिरफ एक, I think, मॉडूलस का ही है जिसमें कि मैंने आप उसमें मजबूरी है कि आपके पास कोई दूसरा मेथड नहीं है, नहीं तो मेरे वीडियो इसमें यह देख लेना कि मैं अपना चूज करता हूं, अपना इस्टाइल फॉलो करता हूं कोई फाइदा नहीं है, जब तक थोड़ा इनोवेटिव नहीं हुआ, फिर बच्चे भी इंट्रेस्ट नहीं दिखाते हूं, फिर तो आप एक्जामपल देखके भी कर सकते हूं, रटे मार लोगे हैं तो यह सारा टेंथ के मेथड पर ही कॉंसेप्ट एक ही है बस कि इतने आर में वन टैंक, वन आर में इतना पार्ट अफ टैंक, फिल कर रहा है तो पॉजटिव, ड्रेन कर रहा है नेगेटिव, इतना ही कॉंसेप्ट है, और उसी पर पूरा का पूरा चैप्टर है, एक्सिसाइज है, अब चलते हैं हमला क्वेशन नमबर नाइन पर, करने के भी जरुत नहीं है, I don't think so, इसको मैं ऐसे ही बता देता हूं, यहीं पर रफली कर लेना, दो पाइप का फिल करने का है, तो वन आर का पाइप एका वर्क डन कितना हो जागा, वन आर का पाट अफ टैंक कितना हो जागा, पाट अफ टैंक बाई एक इतना हो जागा, वन बाई टू आर का है, तो वन अपन वन बाई टू यानि कि टू पाट अफ टैंक, और बी का कितना हो जागा, वन बाई वन यानि कि वन पाट अफ टैंक, और सी का कितना हो जागा, ड्रेन कैसे कर रहा है, आपका, एमटी कर रहा है, तो यह हो गया, आपका, एमटी कर रहा तो यहां माइनस हो जागा इतना ही टेक्नीक है क्योंकि यह ट्रेन कर रहे यह दोनों दून कर रहे हैं माइनस वन भाई टूबर देना थिक है यह पाइब दो पारट अफ टैंक हो गया तीनों का जब टोटल निकालते हो तो यह तो वन 1 आर का मैं इतना टैंक स्वीक फिर टाइम टैकन के आपने पट्वास विल्टा हो सकता है इसको कर लो इन्टो 60 कर लो दिस इस 24 मिनेट्स खत्ताम कुछ नहीं करना इसको क्या बताना है ट्वेल्स के बच्चे को इतना तो स्मार्ट होई तुम लोग बता दिया रफली यह वन आर का वागडन निकाल लो एका वी का वन आर का ड्रेनिंग का ड्रेनिज यह फिलिंग का यह ड्रेन कर करने का है यह सी का निकाल लिया तीनों को जब आप एक साथ स्टार्ट करोगे यह पॉस्टिव में होगा यह नेगेटिव में होगा टोटल वागडन हो गया इतना इन वन आर तो वन टैंक का कितना हो जाएगा फिर से वन अपॉन कर दो हत्ता इतना यह तो कॉंसेप्ट है इसमें इतना हाई तवा मसानी के ज़रोस है यह नहीं कुछ यहां मैं टाइम टेकन ले लूँगा उसका हो जाएगा मेरा वर्क डन वन बाई एक्स अब मैं इसको सेट करता हूं कि लिखोगे पाट आफ टैंक कि फिल्ड बाई कि फिल्ड बाई वन पाइप ए इन वन आवर है या वन मिनट है है 1 minute है in 1 minute इतना इतना आड का चीना वर्क डन इतना और पाइप क्यासे निकालोगे तो पहले सब्सक्रीद Congress क्रोब करोची लेट तám टेकर इंड यूथ्ट अट regularly से लोस्ग एक्स पॉर इसका भ bütün पर टएँं आइस या जाए फूर्ट पाट ऑफ टैंक पाट ऑफ टैंक बाई पाइप सी इन वन मिनाट मत लिखना रहे है यह आवर में चल रहे हैं तो वन आर इस वन बाई एक्स अब टोटल कितना हो जाएगा टोटल वर्क देन कितना हो जाएगा इन वन आर बाई A प्लस B प्लस C कितना हो जाएगा भाई A आड कर लो 1 बाई 20 प्लस 1 बाई 60 माइनस 1 बाई x और एकॉर्डिंग टु क्वेस्टन कितना दिया हो है कि तीनों मिलके आपको टैंक को कितनी दिर में फिल कर रहे हैं 40 मिनेट्स में तो एकॉर्डिंग टु क्वेस् और यह बाला पार दोनों सेमी तो है एक घंटेका टोटल वयक्तन है शरीए एक जंदे का टोटल वयक्तन ये हैं दोनों को इकुल कर लो तो 1 बाई 20 प्लस 1 बाई 60 मैनेस 1 बाई x इक्वास्तू 1 बाई 40 ठीक है अब आप इसको क्या करो या तो ऐसे कर लो 1 बाई X को उदर ले जाओ 40 को यदर लिए हो 1 by 20 plus one by 60 minus one by 40 equals to one by X कितना हो गया कितना जैगा 120 जैगा I think so, this is 2 minus 3 and this is a 8 minus 35 equals to x कितना हो गया 24 hour है यो minute है कर देता हूं आवर मिनत में वो प्राक्टिस है इसलिए आप देख लो इसको लिख दो ध्यान से आप लोग पेपर में भी करना मिनेट में टेन नांस होगा तो कार्ट भी देगा पुरा सो ऐसा गलती ना करें यह मिनट है इस मिनट मिनट कोई बड़ा इशू नहीं है आप इसको मिनट कर सकते हो सारा मिनट में आंसर आगया तो माई आंसर इस एंथ का 24 मिनेट्स तो सी जो है 24 मिनेट्स में पुरे पाइप को ड्रेंग करेगा ठीक है अब हम करने वाले हैं कोईसन नमबर 11 इस क्वेस्टन इस ऑल्सोर टिफिकल्ट ठीक है पहले ही बता दू डिफिकल्ट कोईस्टन है क्या-क्या बोल दा है सबसे पहले टोटल वाग्दन निकाल दो टोटल पार्ट ऑफ टैंक पार्ट ऑफ टैंक है ना बाइए प्लस बी प्लस सी इन वन मिनेट इतना हो जाएगा वन बाइस सेवेंटीट्टन अब क्या है अब बोल रहा है कि इफ आल थी पाइप्स रुमेन ओपेंट फर थर्टी सिक मिनेट्स फिर से जोल वाला गया सेकेंड सिच्वेशन की आप तीनों पाइप को थर्टी सिक्स मिनेट्स के लिए ओपेंट किया उसके बाद पाइप सी को क्लोज कर दिया उसके बाद एए एन बी सिरफ दो ही पाइप जो है मिलके टैंक को फिल किया तो उसको एक घंडे का मिला तो बताईए सी का आलोन का टाइम क्या है यही कोईस्टन है हाना तो क्वेस्टन समझ गया है क्वेस्टन है पहले यह तो दे दिया आपको कि ठीक है तीनों का जॉइंट लिए वो वागड़न इतना है तो यह हमने निकाल लिया अब बोल रहे है वह सेकेंड जोल वाला कि 36 मिनेट के लिए यह तीनों ने काम किया फिल किया उसको उसके बाद पाइप सी को क्लोज कर दिया अब जो ए और बी सिरफ वही वाग करेगा तो उसको एक गंड़े का और टाइम लगा तो बताओ सी का अलोन का टाइम क्या है यही क्वेस्टन है तो पहले यह निकाल लिय आपने अब तुम देखो कि भाई इन तीनों ने मिलके कितनी देर काम किया 36 मिनेट्स तो आप लिखो गए इन 36 मिनेट्स हाना टोटल वर्क डन टोटल पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक यानि की वन बाई टू पार्ट अफ टैंक काम हो चुका है अब रिमेनिंग वर्क कितना बचा या रिमेनिंग टैंक लिख तो रिमेनिंग टैंक कितना है वन बाई टू क्योंकि वन बाई टू तो अलेटी फिल हो चुका है जो तीनों तीनों ने साथ मिल के किया था रैट अब वन बाई टू पार्ट के लिए क्या होगा क्या पार्ट सी को मतलब पाइप सी को बंद कर दिया आफ्टर डूइंग 36 मिनेट पाइप सी इस स्टॉप्ट तो 36 मिनेट में कितना काम हो गया वन बाई टू उसके बाद कौन काम करेगा जो रिमेंडिंग पार्ट ऑफ टैंक है उसको कौन फिल करेगा एंड बी अब एंड बी हाफ टैंक को कितने जरी में फिल करता है वो सी को जैसे स्टॉप किया उसके बाद एंड बी को एक घंटे का टाइम और लगता है मतलब एक घंटे में कितना काम कर रहे हैं वन बाई टू पार्ट ऑफ टैंक को फिल कर रहे हैं तो आप लिखोगे युनिट्री मेथट से कि ए प्लेस भी अगर वन बाई टू पार्ट पार्ट ऑफ टैंक को वन आर में फिल करता है है वन आर में फिल करता है तो वन टैंट को कितने दिर में फिल करेगा टू आर में डण और को क्या लिखोगे तू इंटू 60 कर लो दिस इस वन ट्वेंटी मिनट तो मतलब एक गंडे का A प्लेस बी का दोनों का मिल के टाइम जो है किसी टैंक को वन टैंक को फिल करने का 120 मिनट है तो यहां से भी आम इसका वाउग्डन निकाल सकते हैं तो यह 120 मिनट में 120 मिनट में एए प्लेस बी एट फिल वन टैंक फिर से वही कॉंसेप्ट वही पुडाना वला नहीं है कुछ भी तो वन मिनेट में पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक बाई एप्लेस बी कितना हो जागा वन बाई वन ट्वेंटी थिक है , वन बाई वन distintos तो यह प्लेस बीन हेखा वन कमिल के हैं वन बाई वन ट्वेंटी वन कौन ट लन रा गया और तीनों का मिला के वन बाई सेवन्टीटू गोब से देखना थीनों को मिला के वर्क डॉन अगया 1 मिनित के ओं's मार्ड से पार्ट सी Oh, अ्वह और और वर्क डन आ गया तो टाइम आ गया बात खत्म इसले लिखो गए पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक है ना फिल बाइसी अलोन इस तुम्हारे हेल्प इले लिख देता हूं पार्ट अफ टैंक है बाई ए प्लस बी प्लस सी माइनस पार्ट अफ टैंक पार्ट अफ टैंक बाई ए प्लस बी है ना तो यह होगे आपका वन बाई 72 माइनस वन बाई 120 अब इसको करोगे तो यह होगे आपका फाइब माइनस त्री इस टू अपॉन अपॉन एटी ठीक है तो पार्ट अफ टैंक फिल्ट बाई टेकेन बाई सी अलोन टू फिल्ट वन टैंक इज वन एटी मिनेट खत्ताम कुछ नहीं करना है ठीक है इसी को आप त्री आर्स भी लिख सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है अब हम लोग चलता है क्वेशन नमबर 12 पर है यह भी एक यूनिक सा क्वेशन है बहुत ज़्यदा टफ नहीं है ट्रिकी है और आसान भी ऐसे क्वेशन आते भी है तो देखो अब टू पाइब से पी एन क्यू केन फिल्ट टैंक 60 मिनेट्स एं 30 म तो मैं यहां पहले ही लिख लेता हूं 1 by 60 and 1 by 30 मेरे से यह मिस्टेक बार बार होता है इन वन मिनेट लिखना भूल जाता हूं कई बार वन आर लिख देता हूं सो आप लोग प्लीज ऐसा मिस्टेक ना करना ठीक है ना आप लिख सकतो डिरेक्ट लिए पाट अफ टैंक अब क्या बोल रहा है अब थर्ड पाइप आठ ड्रेंस फाइब लिटर पर अफ वाटर पर मिनेट यह वाल्यूम दे दिया है यह इस पर अभी नहीं जाना है अपने को तो टाइम और टैंक की बात होती है कि यह टैंक है कितनी देर में फिल करता है इसकी बात होती है कितना नहीं दिया हुआ है तो आप अपने तरफ से ले लो लेट लट लेट पाइंक गहीं तेकन भाइज़ क्वाइब सी तो ड्रें तो ड्रें यह ना वन टैंक वन टैंक इस एक्स मिनेट अब यहां भी इसका वर्ग दन निकाल से इसका भी लिखोगो पार्ट ऑफ टैंक टास्ट ड्रेंद यहां फिल्ड है में वहां ट्रेंड रेंड बाइट पाइब शी एंग वन विनेट कितना ओझाएगा 1 by x, that's it, अब क्या करोगे, total work done in 1 minute क्या हो गया, now the total work done, total work done in 1 minute क्या हो गया, आप लोग trend हो, पता चल गया, ये plus, ये plus करना और ये minus करना है, so 1 by 60, plus 1 by 30, minus 1 by x, that is what, चलो इसको अभी यही रहने दो, अब according to question, according to question क्या दिया हो है, last में पर हो, all three pipes are opened, it took two hours to fill the tank, यानि कि तीनों को अगर एक साथ open कर दिया जाए, तो total time कितना हो लेता है, 2 hours, यानि कि उसका भी total work done कितना हो गया, 1 by 2, तो यहां भी कर लो आप, ये भी total work done है, और लिख दो according to question, total work done in one by कितना हो गया, one by two, just sure कर रहा हूं, two hours है न, हाँ, तो one by two hours, अच्छा, ये minute सारे, सारे minute में चल रहे, यहां आर्स में हो जागा, इसको क्या करोगे, two hours को क्या ले ले लेना, 120 मिनेट्स, यह हो गया, 120 मिनेट्स, यहां लिख देता हूं, since two hours is 120 मिनेट्स, तो confusion नहीं हो गई, ठीक है, तब इन दोनों को सीधा equal कर दो, तो मैं यहीं करता हूं, 1, 1, plus 1 upon 60, plus 1 upon 30, minus 1 upon x, equals to 1 upon 120, यहीं चीज़ लिख दिया मनेट्स, दोनों को equal कर दिया, अब इसको उधर ले जाओ, इसको इधर ले ओ, 1 by 60, plus 1 by 30, minus 1 by 20, equals to 1 by x, 120 ले लिया, 2 जा, 4 जा, 1 जा, कितना हो गया, 5 by 120, this is 1 by x, तो यह 1 by 24 से कट गया, तो x कितना हो गया, 24 मिनेट्स, अब यहाँ लीटर का गेम चलेगा, अब मैं बॉल्यूम निकालूंगा, ठीक है, अब क्या बोल रहे है, जो आपका पाइप सी है, यह आर, PQR मिलिया है, तो आप देख लेना, PQR भी लिख लेना, ABC मैंने लिख दिया है, तो पाइप सी जो है, यह पाइप आर जो है, वो क 24, this is 120 liters, that's it, यह answer हो गया आपका, है ना, थोड़ा यूनिकनेस आगया न, question में, इसमें capacity भी पूछ दिया, बागी सारे concept तो है, question number 13 देखो, उसमें मैंने लिख दिया है, उसका information, बोल रहे हैं, कि a tank is filled by three pipes with informed flow, आप पढ़ लो, this, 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 A and B simultaneously start कर रहे है, and then third pipe alone, whatever, वो सब ठ देखो कि second pipe fills the tank five hours faster than the first pipe, second pipe five hours faster than the first pipe है, and four hours slower than the third pipe, इसको सबोज कर कि कैसे लिखोगे, पहले लिखो, let time taken by pipe A, है न, to fill one tank, क्या लिखोगे, XR, अगर A का XR है, उससे faster है, B वाला, second वाला, तो faster मतलब कम time लेगा, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, same चीज रिपीट कर देना, pipe B का क्या लिखोगे, time, X-5, hour, hour, और second pipe के बारे में ही बोल रहे है, कि यह third pipe से slower है, मतलब third pipe, second वाले से भी faster है, four hours, तो इससे भी faster है, third, तो यानि कि इससे भी 4 गंटे कम time लेगा, तो third वाला क्या है, pipe C, इससे भी 4 गंटे कम, यानि कि कितना बन गया है, X-9, hour, done, तब तीनों का हमने time निकाल लिया, यह हमारा बरा achievement है, अब क्या बोला है, कोई यह भी question tricky है, यह ध्यान दे देना, अब यहाँ बोल ला है, कि A और B, यह दोनों मिलके, जब simultaneously start करेंगे, तब उतना time लेंगे, एक tank को fill करने में, C, उतने ही time में, अकेले fill करेंगा, ठीक है, इसका यह मतलब है, आप question read कर लो, A and B, मैं एक बार रीट कर देता हूं, first two pipes operating simultaneously fill the tank in the same time, during which the tank is filled by the third pipe alone, यानि कि इन दोनों का मिलाके, जो work done होगा, वो इसका अकेला work done होगा, तो अब पहले work done निकाल देते, चलो, तो क्या लिखोगे, total work done, बताया था time पे कभी काम नहीं होता, work done पे, total part of tank, total part of tank, हैना, in one hour by a plus b, वो लिख देना, that is, one by x upon one by x minus five, पहले थी या तो separately one hour का one hour का work done निकाले न, फिर add कर ले न, मैंने directly कर दिया, और इसका pipe c का कितना है भाई, total part of tank in one hour, pipe c कितना, one by x minus nine, हो गया, यह दोनों को same करना है, now game is over, according to question, दोनों का work done, a and b जो simultaneously है, और c alone है, दोनों का equal है, ताप लिख दो, one by x plus one by x minus five equals to one by x minus nine, हो गया, इसको करिए, x into x minus five, उपर में x minus five plus x equals to one by x minus nine, यह हो गया, 2x minus five, यह होगे, x square minus five x equals to this, done, अब आप multiply करो, 2x square minus 18x, ठीक है, minus five x plus 45 equals to x square minus five x, यह और यह cut, यह होगे, x square minus 18x, and plus 45 equals to zero, 15, यह पर ब्रेक कर लेना, हाना, यह आजागा, x minus three, x minus fifteen, done, x minus three, x minus three, so x equals to three, and fifteen, three वाले में बोलोगे, यह value rejected हो जाएगा, लिख दोगे, rejected, क्यों हो rejected, because अगर x three होगा, तो फिर जो a का time हो गया, three, तो b का time क्या हो जागा, x minus five, तो negative में चला जाएगा, c का क्या होगा, x minus nine, तो और negative चला जाएगा, तो वो possible नहीं है, इसलिए मेरा जो answer है, I think hours में है, या minute में hours में है, तो 15 hours मेरा time हो गया, answer, जो हमारा a का time है, क्या पूछा है आपको, 13 में, first, find the time required by first pipe, तो first pipe हमने a का नहीं लिया था x, कोई बच्चे अगर b का x लिया होगा, तो उसको put करगे a का निकालना होगा, हमारा चुकि a x c था, इसलिए direct answer आगया, that's it, now the last question is, question number 14, यह भी unique सा question है, अच्छा question है, इसका information वहाँ लिखा है, क्या लिखा है, कि जो pipe c है, वो twice takes time, twice faster than b, और b जो है, वो twice faster than a है, इसको एक बार गौर से पर लो, three pipes, this, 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 five hours में उसका total simultaneously हो तो बात की बात है, now the pipe c is twice as faster as b and b is twice as faster as a, तो पहले a से start करते है, let, let time taken by pipe a to fill one tank, one tank in, sorry, tank is x आवर, आवर ले लो, ऐसे ही फिर c का क्या, बी का क्या लोगे, बी का क्या लोगे, इससे वो twice faster है, मतलब इससे इसका आधा कम टाइम लेता है, तो एकर यह x आर में है, तो बी फास्टर है, मतलब x by 2 hour लेगा, और फिर c जो है, बी से भी twice faster है, मतलब c भी इससे बी से भी कम टाइम लेगा आधा, यानि कि x by 2 का हाफ कितना? x by 4 hour, that's it, total part of tank, सीरह निगाल लो ना, खदम करो ना, total part of tank in 1 hour by a plus b plus c equals to 1 by x, सबका reciprocal होता है, बताया था, अब तो सबको से smart होई गये होगे, xr में, 1r में, 1 by x, इसका भी reciprocal, इसका भी reciprocal, सब्सक्राइब लोगर, so this is 2 by x and this is 4 by x, this is 4 by x, और according to question, according to question आपको total work done कितना दिया हुआ है, बही, total time दिया हुए कि तीनों मिलके कितने hours में फिल करना है, 5 hours में, तो उसका भी total work done कितना हो जागा, total part of tank कितना हो जागा, part of tank, filled, in 1r, by a plus b plus c, a plus b plus c, उसका कितना हो जागा, 1 by 5, 1 by 5, तो हो गया, ये दोनों को equal कर दो, यहीं कर देता हूँ, therefore, उसका LCM ले लेता हूँ, X ही है, तो आसान है, 4, 2, 6, 7, 7 by X equals to 1 by 5, तो ये तो ऐसी ही निकल गया, X equals to 35 hours, इसका question number 14, 35 hours, that's it, so yes, thanks for watching, and giving your priceless time to this video, अच्छा लगे तो जरूर subscribe करना, और कभी भी कोई problem हो, comment, जरूर किया करो, comment करने से हमें पता चलता है, कि ठीक है, यह अच्छा है, बुरा है, whatever, कहीं कोई weak area है, तो हम मैं इसको improve कर सकता हूँ, मिलते हैं हम लोग next video में, I think partnership या stream का, यह 2-3, 2 exercise पचे हुए, so I hope कि इसको मैं finish करूँगा next video, मिलते हैं बहुत जल्दी, thank you very much,